Social and preventive pharmacy. आज के इस लेक्चर में हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं कि किस यूनिट में से कितने मार्क्स का क्वेश्चन पुटअप होता है। देखो, डिफरेंट यूनिवर्सिटीज है तो डिफरेंट क्वेश्चन पैटर्न भी है। कई यूनिवर्सिटीज में टू मार्क्स, कई यूनिवर्सिटीज में थ्री मार्क्स या फिर एमसीक्यू पूछे जाते हैं, कई यूनिवर्सिटीज में फाइव मार्क्स या फिर सेवन मार्क्स का क्वेश्चन आता है और कई यूनिवर्सिटीज में टेन मार्क्स या फिर फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन आता है। ठीक है, तो हम यहाँ पर बताने वाले हैं two marks, five marks, ten marks. अब अगर मैं आपको टू मार्क्स का बताऊंगा तो वही थ्री के लिए भी होगा, वही एमसीक्यू के लिए भी होगा। अगर मैं आपको फाइव मार्क्स का क्वेश्चन बताऊंगा तो वही आपको सेवन मार्क्स के लिए भी होगा, और अगर मैं आपको टेन मार्क्स का बता रहा हूं तो आरजीपीवी के स्टूडेंट उसी को फिफ्टीन मार्क्स में कंसिडर करेंगे। तो देखो, अलग-अलग यूनिवर्सिटी है, अलग-अलग क्वेश्चन पैटर्न है, बट सब्जेक्ट तो सेम है, यूनिट तो सेम है, एक्सप्लेनेशन तो सेम रहेगा। तो बस लेक्चर को ध्यान से सुनते जाओ, समझते जाओ, पूरे सिलेबस का एक इतना अच्छे से मैं फील दिला दूंगा कि चाहे आप बिना पढ़े भी पेपर दे दो पास हो जाओगे, इतनी गारंटी तो मैं रखता हूं, क्योंकि बहुत ही इजी है। जब हम सात सेमेस्टर निकाल के एट सेमेस्टर में आ चुके हैं तो अब तो हमें आता है कि किस तरह से आंसर को बड़ा करना है, एक्सटेंड करना है, किस तरह से हमें उसे एक प्रॉपर फॉर्मेट में अरेंज करना है। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। Important important questions of social and preventive pharmacy.
अगर आपको और लेक्चर की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी प्लेलिस्ट, जहां पर आपको यूनिट वाइज सारे लेक्चर मैंने मेंशन किए हुए हैं। और अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी Application, Depth of Biology की Application आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, और आपको वहां पर सारे नोट्स अवेलेबल मैंने कराए हुए हैं। वहां पर लाइव लेक्चर्स भी होते हैं, ऑनलाइन क्लासेस भी होती है, तो ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा Depth of Biology Application. चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं।
देखो, यहाँ पर मैं आपको Important question तो बताऊंगा, साथ में मैं आपको सिलेबस को भी पूरा समझाऊंगा, अच्छे से समझाऊंगा, क्योंकि Important question बताने से आप पास नहीं होने वाले। आपको सिलेबस समझना जरूरी है, क्योंकि जब आपको सिलेबस का आइडिया लग जाएगा, आपको जब ये पता लग जाएगा कि हमें आंसर किस तरह से लिखना है, आपको जब ये पता लग जाएगा कि हमारे सिलेबस में एक्चुअल में है क्या, तो उसके बाद अगर आप Important question फॉलो करोगे तो आप गारंटी पास होने वाले हो। अभी इसी वीडियो को देखकर आपको फुल मोटिवेशन, फुल कॉन्फिडेंस आ जाएगा। देखते जाओ, सुनते जाओ। देखो, सबसे पहले यहाँ पर यूनिट नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। यूनिट नंबर वन में आपको चार चैप्टर दे रखे हैं, concept of health and disease, social and health education, sociology and health and hygiene and health. ठीक है, अगर यहाँ से क्वेश्चन पुटअप होगा तो किस तरह से होगा, आपको एक आइडिया तो लग गया होगा कि यार यहाँ पर बीमारी की बात चल रही है, यहाँ पर हाइजीन मेंटेन करने की बात चल रही है।
देखो, आपको पता है कि अगर आप साफ सुथरे तरीके से रहोगे, अगर आप प्रॉपर हाइजीन मेंटेन रखोगे, आपकी हाइजीन मेंटेन रखोगे, आपके आसपास हाइजीन मेंटेन रखोगे, मतलब कि साफ सफाई बरकरार रखोगे, तो फिर आप बीमार कम पड़ोगे। तो यहाँ पर क्या है, वही सारी बातें हैं कि डिजीज क्या होती है, हेल्थ क्या होती है, और यहाँ पर आपकी हाइजीन किस तरह से आपके डिजीज को होने से रोकती है। मतलब साफ सफाई होगी तो वहां पर कोई बैक्टीरिया नहीं होगा, वायरस नहीं होगा, किसी तरह का मच्छर, हिंदी में बोलते हैं पनपना, वहां पर नहीं पनपेगा, ठीक है, वो बीमारी नहीं फैला सकेगा। तो वही सारी बातें हैं। तो अगर टू मार्क्स के क्वेश्चन की बात करूं तो डेफिनेशन पूछी जाती है कि डिजीज क्या होता है, हेल्थ क्या होता है, इनके डेफिनेशंस होते हैं, ठीक है। फिर आता है question concept and evaluation of public health. हमें कैसे पता लगेगा कि पब्लिक हेल्थ जो है वो बिल्कुल सही है, तो उसको एवेल्युएट करना पड़ेगा, पता लगाना पड़ेगा। तो वो वाली बातें हैं, थोड़ी सी बेसिक सी बातें हैं, ये नहीं पूछी जाती वैसे तो, आप सिर्फ डेफिनेशन पे फोकस करना, हेल्थ की, डिजीज की, डिसऑर्डर की, इनके डेफिनेशंस, ठीक है। उसके बाद है concept of prevention and control of disease, मतलब कि हम बीमारी से किस तरह से बच सकते हैं और अगर बीमारी हो चुकी है तो उसको किस तरह से कंट्रोल करते हैं। तो कोई भी बीमारी का एग्जाम्पल लेके हम बता सकते हैं कि हाँ, इससे हम इस तरह से बच सकते हैं और अगर हो गई है तो ये ये सिम्टम्स आएंगे और इस इस तरह से हमें इसका ट्रीटमेंट करना है। फिर हमें यहाँ पे देखना है social cause of disease and social problem of the sick. देखो क्या क्या social we can say causes हैं, अगर कोई बीमारी हो रही है तो उसका सोशल कारण क्या है, ठीक है, तो वो सारी बातें हैं समाज से रिलेटेड है। उसके बाद सोशल एंड हेल्थ एजुकेशन, आपको पता है कि हेल्थ एजुकेशन कितनी जरूरी है। अगर मान लो यहाँ पर पानी स्टोर है और तीन चार दिन से यहाँ पर पानी जमा है, तो आपको पता है कि यहाँ पर मच्छर आना शुरू हो जाएंगे, वो मच्छर फिर हमें बाइट करेंगे, फिर हमें मलेरिया, डेंगू, इन तरह की बीमारी होना स्टार्ट हो जाएगी। तो आपको हेल्थ एजुकेशन होना चाहिए ना, आपको पता होना चाहिए कि पानी ऐसे स्टोर करके नहीं रखना है, और अगर आप बीमार हो जाते हैं तो आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना है। तो मतलब हेल्थ एजुकेशन होना बहुत ही ज़रूरी है आज की तारीख में, ताकि बंदा बीमार ना हो, और अगर बीमार हो तो वो डॉक्टर से चेकअप करा के अपना इलाज जल्दी करे। और जिसकी वजह से क्या होगा पता है, मॉर्बिडिटी रेट और मोर्टिलिटी रेट, मतलब बीमारी की रेट और मरने की रेट, मोर्टिलिटी मतलब मरना, उन दोनों की रेट जो है कम हो जाएगी, क्योंकि जब इंसान बीमार ही नहीं पड़ेगा तो उम्र से पहले वो नहीं मरेगा, ठीक है। फिर यहाँ पर आपको दे रखा है देखो बैलेंस डाइट। बैलेंस डाइट क्या होती है? एक ऐसी डाइट जिसमें प्रॉपर न्यूट्रिएंट हो, प्रॉपर मिनरल हो, प्रॉपर कैल्शियम हो, प्रॉपर कार्बोहाइड्रेट हो, सब कुछ प्रॉपर है। एक बैलेंस्ड डाइट लेना जरूरी होता है, ये भी फाइव मार्क्स में पूछा जाता है।
फिर आता है malnutrition and its prevention. Malnutrition क्या होता है कि किसी को न्यूट्रिशन की कमी होना, तो उससे कैसे बचा जा सकता है, उसके प्रिवेंशन भी बताइए। फिर आती है विटामिन डेफिशिएंसीज। देखो विटामिन बोल लो, विटामिन एक अच्छा वर्ड लगता है सुनने में भी, विटामिन, ठीक है। तो विटामिन अलग-अलग तरह से होते हैं, vitamin B, vitamin C, B one, B two, B three, B four, B five, B six, pyridoxine वगैरह वगैरह कई के करके बहुत तरह के विटामिन होते हैं। अब ये विटामिन हमारी बॉडी में बहुत ही इसेंशियल रोल प्ले करते हैं और अगर विटामिन कम हो जाते हैं तो भी प्रॉब्लम होती है, ठीक है। न्यूट्रिशन भी हमारी बॉडी में काफी एक मेजर रोल प्ले करते हैं, मैक्रो न्यूट्रिएंट, माइक्रो न्यूट्रिएंट। और अगर न्यूट्रिशन की डेफिशिएंसी हो जाती है तो भी प्रॉब्लम होती है। जैसे मान लीजिए मैक्रो न्यूट्रिएंट की कमी हो गई, माइक्रो न्यूट्रिएंट की कमी हो गई, और नाम से पता लग रहा मैक्रो न्यूट्रिएंट मतलब ऐसे न्यूट्रिएंट जो कि आपको ज़्यादा चाहिए होते हैं, माइक्रो न्यूट्रिएंट जो कि आपको कम चाहिए होते हैं, ठीक है। तो वही सारी बातें हमें देखनी होती है यहाँ पर कि विटामिन की डेफिशिएंसी कौन-कौन से विटामिन से किस-किस तरह की प्रॉब्लम आती है अगर कम हो जाते हैं तो, मेल न्यूट्रिशन क्या होता है, बैलेंस डाइट क्या होता है, और न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज क्या होती है, मैक्रो न्यूट्रिएंट क्या होता है, माइक्रो न्यूट्रिएंट क्या होते हैं, वही सारी बातें हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे दे रखा है impact of urbanisation on health and disease, ये भी फाइव मार्क्स में आता है। इसका मतलब है कि जब लोग गांव से शहर की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं तो उससे क्या फर्क आ रहा है उनकी हेल्थ पर, ठीक है। उसके बाद है पॉवर्टी एंड हेल्थ। अब पॉवर्टी देखो गरीबी होती है, अब गरीबी होती है तो आपको पता है अगर गरीबी है तो क्या आप बैलेंस डाइट ले पाओगे? नहीं ले पाओगे। क्या आप रोज ड्राई फ्रूट खा पाओगे? नहीं खा पाओगे। अपने आप की प्रोटीन की इंटेक वगैरह, मिनरल की इंटेक वगैरह प्रॉपर रख पाओगे? नहीं रख पाओगे। तो उस कंडीशन में हेल्थ तो खराब होनी ही है, ठीक है। सीधी सी बात है, अगर आपके पास पैसा नहीं है तो आपके पास बीमारी है, होनी ही होनी है, फिर रहती है। आपके पास मेल न्यूट्रिशन है फिर, क्योंकि आप प्रॉपर डाइट फॉलो कर ही नहीं पाते। देखो दो टाइम सुबह शाम खाना खाना, पेट भरना, इसका मतलब ये नहीं है कि आपने आपके फाइबर, प्रोटीन, फैट इन सब का जो कंजप्शन है वो प्रॉपर कर लिया। नहीं नहीं नहीं, वो सिर्फ आपने आपके स्टमक को पागल बनाया थोड़ी देर के लिए, उसको कंप्लीट रख के, पर क्या आपकी मिनरल की, विटामिन की, सबकी कमी पूरी हो रही है? एक बार जरूर ध्यान रखना है इस बात का, ठीक है। तो पॉवर्टी तो बहुत ही खराब चीज़ है, इसके ऊपर तो बहुत लिख सकते हो आप कि पॉवर्टी से आपको हेल्थ एजुकेशन नहीं मिलेगी, पॉवर्टी से नॉलेज नहीं रहेगा, पॉवर्टी से बैलेंस डाइट का आपको पता नहीं होगा, पॉवर्टी से आपकी हेल्थ मेंटेन नहीं रहेगी, क्योंकि आपको आइडिया ही नहीं। और आपको आइडिया क्यों नहीं हो? क्योंकि आपके पास पैसा ही नहीं है, तो आप एजुकेशन ले ही नहीं सकते, वो वाली बात है, ठीक है। तो यहाँ से इस तरह से क्वेश्चन पुटअप होता है। अब लास्ट में हाइजीन एंड हेल्थ। अब सीधी सी बात है, अगर आप साफ सफाई रखोगे तो क्या किसी तरह की बीमारी होगी? नहीं होगी। और अगर आप साफ सफाई नहीं रखोगे तो अलग-अलग तरह की बीमारी जैसे मलेरिया, डेंगू, टाइफाइड, अलग-अलग तरह की बीमारी आपको देखने को मिल सकती है, क्योंकि जब आप साफ सफाई मेंटेन नहीं रखोगे। अगर मैं एग्जांपल दूं टाइफाइड का, तो टाइफाइड कैसे होता है? गंदा खाना, गंदा पानी की वजह से, साल्मोनेला टाइफी की वजह से। तो वो बैक्टीरिया जो है आपके फूड में आ जाता है, आपके वाटर में आ जाता है, उसको कंटामिनेट करता है, फिर आप उसको इंटेक कर लेते हो जिसकी वजह से आपको टाइफाइड होता है। तो वो आप इंटेक कर रहे हो, कैसे कर रहे हो? आपके पास हाइजीन मेंटेन नहीं है, आपके आसपास गंदगी है, आप जो है उसी को खा रहे हो, जो गंदा पानी है उसी को पी रहे हो, ठीक है। तो उस वजह से क्या होता है, हाइजीन मेंटेन ना होने की वजह से बीमारी के चांसेस बढ़ जाते हैं, कई डेंजर बीमारी के चांसेस जैसे मलेरिया, टाइफाइड, डेंगू, जिसमें आपकी हर बीमारी में मौत हो सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से आप क्वेश्चन तो अब कुछ भी आ जाए आपको पता है कि क्या लिखना है। वैसे मैंने यहाँ पर सारे क्वेश्चन लिखे हुए हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं यूनिट नंबर टू पे, जिसका नाम है preventive मेडिसिन। अब देखो यहाँ पर बहुत ही इजी यूनिट है। अगर पूरे पांचों यूनिट में जो सबसे ज्यादा इजी यूनिट है वो यही वाली यूनिट है, यूनिट नंबर टू। यहाँ पर आपको क्या दे रखे हैं, अलग-अलग तरह की बीमारी दे रखी है। जैसे अगर मैं एग्जांपल दूं तो S A R S, severe acute respiratory syndrome, और अगर एग्जांपल दूं मलेरिया, और अगर एग्जांपल दूं कैंसर, डायबिटीज, हाइपोटेंशन, हाइपरटेंशन, अलग-अलग तरह की बीमारियां हैं, ठीक है। देखो मलेरिया हो गया, डायबिटीज हो गया, कैंसर हो गया, हाइपरटेंशन हो गया, निमोनिया हो गया, लिम्फेटिक फिलेरियासिस हो गया, डेंगू हो गया, S A R S severe acute respiratory syndrome हो गया, इबोला वायरस की वजह से होता है, ठीक है, वो भी एक प्रॉब्लम होती है, इबोला वायरस करता है, इबोला करता है, इबोला वायरस क्या करता है, इबोला करता है। इन्फ्लुएंजा हो गया, एक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो गया, कोलेरा हो गया, चिकनगुनिया हो गया। तो ये जितनी भी तरह की आपको बीमारियां यहाँ पे दे रखी है, इन सब बीमारियों की आपको डिटेल जाननी है। जैसे अगर मैं बात करूँ डायबिटीज, आपको पता है ब्लड में ग्लूकोज बढ़ जाता है, उसको कैसे सही कर सकते हैं, एक्सरसाइज करो, योगा करो, डाइट इंप्रूव करो, इंसुलिन के इंजेक्शन दो। तो यहाँ पर एक प्रॉपर फॉर्मेट में आपको अरेंज करना होता है कि डायबिटीज होती क्या है, डेफिनेशन, डायबिटीज किसकी वजह से होती है, डायबिटीज में क्या-क्या सिम्टम्स आते हैं, डायबिटीज का क्या-क्या ट्रीटमेंट है, डायबिटीज के लिए क्या-क्या टेस्ट होता है, सब कुछ। वैसे ही हाइपरटेंशन आपको पता है, blood pressure, normal blood pressure कितना होता है, one twenty upon eighty M M H G, ठीक है, सिस्टोलिक अपॉन डायस्टोलिक। अभी अगर बढ़ जाता है तो stage one, stage two, stage three, stage four तक आती है। अगर हाइपरटेंशन हो जाता है ना तो किडनी डैमेज हो जाती है, किडनी डैमेज हो जाती है ना तो आपको जो है डायलिसिस पे शिफ्ट होना पड़ता है, बड़ी दिक्कतें आती है। मलेरिया आप जानते हो, फीमेल एनाफिल मॉस्किटो, महिला खून चूसती है, मतलब महिला मच्छर, उसकी बात कर रहा हूँ। फिर चिकनगुनिया हो गया, डेंगू हो गया, चिकनगुनिया भी मच्छर करता है, डेंगू भी मच्छर करता है, लिम्फेटिक फिलेरियासिस भी मच्छर करता है। मच्छर करने से मेरा मतलब है कि मच्छर यहाँ पर वेक्टर का काम करता है। जैसे मान लीजिए इसको मलेरिया है, मच्छर आएगा, इसको बाइट करेगा, इसके ब्लड में से स्पोरोजोइट लेगा, किसी और को जाके इन्फेक्ट कर देगा। तो मच्छरों से बचना है।
ठीक है। अब जो ये मच्छरों से बचने वाले कंसेप्ट है ना, इसमें आप क्या क्या लिख सकते हो? इसमें आप लिख सकते हो मच्छरों से कैसे बचोगे, ओडोमास लगाओ सबसे पहले तो ये लिखो। फिर जाली वाले जो होते हैं ना नेट, नेट यूज करो ताकि आप अंदर रहो तो मच्छर अंदर नहीं आ पाए। ओडोमास लगाओ, नेट यूज करो। कहीं अगर पानी जमा है तो उसे जमा मत रहने दो, खुला पानी जमा मत होने दो, ठीक है। और फुल स्लीव्स के शर्ट पहनो अगर आप पहन रहे हैं तो फिर मच्छर आपको बाइट नहीं कर पाएगा। तो ये सारी जो जनरल बातें, जो कॉमन बातें, वो सारी बातें। अब जैसे मान लीजिए एस ए आर एस है, एस ए आर एस जो है ना कोरोना के स्ट्रेन से होता है। कोरोना वायरस था ना, उसका स्ट्रेन वायरस होता है, ठीक है, उसका म्यूटेटेड वर्जन मान लीजिए आप, तो उससे एस ए आर एस होता है। अब एस ए आर एस से कैसे बचा जा सकता है? दो गज दूरी मास्क से जरूरी, पता है ना, ये लाइनें सुनी थी सबने लॉकडाउन में। तो डिस्टेंस बना के रखो, सैनिटाइजर का यूज करो, उस पर्सन के कांटेक्ट में मत आओ, उसे क्वारंटाइन कर दो, ठीक है। अगर वो छींकता है तो उसके ड्रॉपलेट जो है वो रुमाल में जाने चाहिए, मतलब ऐसे खुल कर नहीं छींकना है, हर जगह छींक छींक करके वो सामने वाले को भी इन्फेक्ट नहीं करना है। तो वो सारी बातें जो भी लॉकडाउन में आपने देखा था कि भाई क्वारंटाइन कर दिया था, दवाएं दी जा रही थी और अलग से बिल्कुल रख दिया था उनको, उनको मास्क पहनने का बोला था, मास्क भी लगाते थे, ग्लव्स भी लगाते थे, वो सारी बातें यहाँ पे लिखनी है, ठीक है। नाम ही क्या है, preventive, कैसे बचा जाए। चलिए तो आप कर ही लेंगे, सारी बातें वही है। अब देखो यहाँ पर national health programme, its objective, functioning, outcome. यहाँ पर ध्यान से सुनना। जैसे मान लीजिए ये इंडिया है, हमारा भारत महान, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो गया, एड्स फैलना स्टार्ट हो गया। सर इंडिया में एड्स, एड्स तो होता है मल्टीपल सेक्स पार्टनर से, होगा भाई होगा, हमारी बात अलग है, हम साइंस वाले हैं, हमारा सिंगल हो जाए तो वो बड़ी बात है। खैर टॉपिक पे वापस आ जाते हैं। तो इंडिया में मान लीजिए एड्स फैल गया बहुत बुरी तरह से, तो एड्स को रोकने के लिए कोई प्रोग्राम लॉन्च होगा, ठीक है। जैसे नेशनल एड्स कंट्रोल प्रोग्राम, यहाँ पर आपको देखा है H I V and AIDS control programme, ये लॉन्च होता है। अब ये लॉन्च होता है तो इसका सीधा सा मुद्दा है कि भाई जो एड्स फैल रहा है उसको हमें रोकना है। इंडिया में जो एड्स फैल रहा है उसको हमें रोकना है। सबसे पहला तो इनका क्या है कि एड्स को रोकना। दूसरा काम इनका क्या होगा कि जो एड्स के पेशेंट है उनको सही करना है, उनका ट्रीटमेंट करना है, उनको एक तरह से सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट दिया जाता है, क्योंकि एड्स इज नो क्योर, आपको पता है कि एड्स का तो कोई इलाज नहीं है, बट सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट का मतलब होता है कि जो एड्स के सिम्टम आते हैं उनको तो हम कम कर सकते हैं, ठीक है। तो एड्स का सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट दिया जाता है। फिर अगर ये प्रोग्राम लॉन्च हुआ है, जैसे मान लीजिए हमने H I V and AIDS control programme launch कर दिया, हमने एड्स को कम कर दिया, हमने एड्स का ट्रीटमेंट कर दिया, तो फाइनली हमें लास्ट में लिखना होता है हेडिंग में आउटकम। आउटकम का मतलब कि ये जो प्रोग्राम लॉन्च हुआ है इससे क्या फायदा हुआ।
तो देखो, कोई भी प्रोग्राम लॉन्च होगा तो वो रोकने के लिए ही होगा। तो आप लिखना कि हमने एड्स को एलिमिनेट कर दिया, हमने एड्स के पेशेंट को कम कर दिया, जो भी एड्स के पेशेंट थे हमने उन्हें क्योर करने की पूरी कोशिश करी, हमने सब जगह नॉलेज स्प्रेड किया, एजुकेशन स्प्रेड की, हेल्थ एजुकेशन दी, एड्स के बारे में बताया, एचआईवी के बारे में बताया, कैसे ट्रांसमिट होता है वो बताया, जिनको नॉलेज नहीं थी उनको समझाया ताकि एड्स के फैलने के चांसेस कम हो। और इसी तरह से हमने मोर्टिलिटी मॉर्बिडिटी रेट को भी कम कर दिया, मतलब बीमार होना और मरना, मोर्टिलिटी मतलब मरना, ठीक है, मोर्टिलिटी मॉर्बिडिटी रेट दोनों को ही हमने कम कर दिया और इस तरह से हमने एड्स को प्रिवेंट कर लिया। तो देखो, कोई भी प्रोग्राम हो आपको ये सारी बातें बतानी पड़ेगी। जैसे मान लीजिए एच आई वी एड्स के लिए तो पहले एच आई वी एड्स समझाएंगे, फिर समझाएंगे कि वो फैल रहा है, फिर उसके फैलने से मोर्टिलिटी मॉर्बिडिटी रेट बढ़ रही है, फिर हमारा H I V and AIDS control programme launch हुआ, गवर्नमेंट ने लॉन्च किया, किसने लॉन्च किया, कब लॉन्च किया, क्यों लॉन्च किया, क्या फंक्शन है, और अगर लॉन्च करा तो आने वाले पाँच साल बाद उसके क्या रिजल्ट्स आ रहे हैं, आउटकम क्या आ रहे हैं, सारी बातें आपको मेंशन करनी होती है। अब जैसे मान लीजिए कोई सा भी प्रोग्राम है, जैसे नेशनल मेंटल हेल्थ प्रोग्राम है, ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, पेशेंट की मेंटल हेल्थ को बनाए रखते हैं। जैसे मान लीजिए कोई पागल है तो उसको एंटी साइकोटिक ड्रग दो, एंटी मैनिक्स ड्रग दो, उसको थेरेपी प्रोवाइड करो। अब जैसे नेशनल लेप्रोसी कंट्रोल प्रोग्राम है तो लेप्रोसी अगर स्प्रेड हो रहा है तो उसको कंट्रोल करो, इंडिया में उसे स्प्रेड मत होने दो, हमारी कंट्री में उसे स्प्रेड मत होने दो, मोर्टिलिटी मॉर्बिडिटी रेट कम करो, जो भी पर्सन है, ठीक है, जिस एरिया में ये फैल रहा है वहां पर के जो लोग हैं उनको एजुकेट करो। तो ये सारी बातें करनी पड़ती है। जैसे पल्स पोलियो प्रोग्राम चला था, दो बूंद जरूरी है बच्चों को पोलियो की पिलाना, वही वाली बात है, ठीक है। तो कब लॉन्च हुआ, किसने लॉन्च किया, क्यों लॉन्च किया, क्या फंक्शन है और क्या आउटकम है, बस इतनी सी बात है। उसके बाद आ जाती है आपकी यूनिट नंबर फोर, जहां पर भी यही सब है। देखो, नेशनल मलेरिया प्रिवेंशन प्रोग्राम, मतलब पहले बीमारी पढ़ लो, फिर उसके प्रोग्राम कब लॉन्च हुए थे, क्यों लॉन्च हुए थे, किसने लॉन्च करे थे, क्या फंक्शन थे, क्या आउटकम निकले और इसमें हमने क्या क्या करा, इतनी सी बात है। टोबैको कंट्रोल प्रोग्राम, आपको पता है कि टोबैको के बीच में कितने एडवर्टाइजमेंट थे, अभी सब बंद करवा दिए। ऊपर से सिगरेट के पैकेट पे अब तो वो कैंसर का भी फोटो लगवा दिया कि भाई कैंसर होता है, मत पियो मत पियो। तो ये नेशनल टोबैको कंट्रोल प्रोग्राम है और साथ ही साथ टोबैको के प्रोडक्शन को भी कम कर दिया था इसने, ठीक है। तो नाम से पता लग रहा कि हाँ भैया यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, लॉन्च कर रहे हैं क्योंकि प्रॉब्लम है, और कौन लॉन्च कर रहा है, कब लॉन्च कर रहा है, क्यों लॉन्च कर रहा है, फंक्शन क्या है, आउटकम क्या है, यही सारी बातें आपको देखनी है, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर एक और बनता है, role of W H O in Indian national programme. ये जो हमारे इंडिया में नेशनल प्रोग्राम लॉन्च हो रहे हैं इतने सारे, इनमें W H O World Health Organization का क्या रोल है, ये क्वेश्चन बनता है फाइव मार्क्स में।
उसके बाद आगे चलते हैं यूनिट नंबर फिफ्थ की तरफ। तो यहाँ से कुछ सिलेक्टेड क्वेश्चन है, जैसे फंक्शन ऑफ पीएचसी आपको टू या फाइव मार्क्स में पूछा जाता है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक और क्वेश्चन बनता है, नेशनल अर्बन हेल्थ मिशन, ठीक है। तो ये दो क्वेश्चन पे आप ज्यादा फोकस देना, बाकी तो सब नॉर्मल है। बाकी तो आपको जब आप रीड करेंगे तो वही सारी बातें घुमा घुमा करे कि हमें एजुकेशन प्रोवाइड करनी है, हमें अवेयर करना है, अलग अलग तरह की योजनाएं चलती है। तो ये मैंने आपको पूरा सिलेबस समझा दिया, जहां पर आपको इतना तो समझ में आ गया होगा कि बीमारी के बारे में पढ़ना है, साफ सफाई के बारे में पढ़ना है, सोशल मतलब हमारे सामाजिक के बारे में पढ़ना है, हमारे समाज के बारे में पढ़ना है कि वो हमारे हेल्थ को किस तरह से नुकसान पहुंचा रहा है, किस तरह से बेनिफिट दे रहा है, वो सारी चीज़ें। फिर बैलेंस डाइट पढ़नी है, मेल न्यूट्रिशन पढ़ना है, मैक्रो न्यूट्रिएंट पढ़ना है, माइक्रो न्यूट्रिएंट पढ़ना है, तरह तरह की बीमारी पढ़नी है, जैसे एस ए आर एस, हमारा टाइफाइड, हमारा टाइफाइड तो एग्जाम्पल दे सकते हो आप, बाकी सिलेबस में मलेरिया है, चिकनगुनिया है, डेंगू है, और आपका फिलेरियासिस है, एस ए आर एस है, एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम है, कई तरह की बीमारियां हैं, ठीक है। उसके बाद यूनिट थ्री और फोर में कई तरह के प्रोग्राम्स है, जैसे मलेरिया को प्रिवेंट करना है, एड्स को प्रिवेंट करना है, टोबैको को प्रिवेंट करना है। तो आपको नाम से पता लग रहा, malaria, tobacco, AIDS, pulse, polio, ये सारे तो इंपॉर्टेंट है ही, ठीक है। और भी मैंने लिखे हुए हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में। उसके बाद यूनिट फिफ्थ का मैंने आपको बता दिया जो था। तो ये था आज का आपका लेक्चर, जिसमें हमने देखा पूरा सिलेबस अच्छे से समझा और ये भी आइडिया लग गया कि किस तरह से क्वेश्चन पुटअप होते हैं और कहाँ से क्वेश्चन पुटअप होते हैं। तो आई होप आपको ये सब क्लियर हुआ होगा। अगर आपको लेक्चर से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। ये पीडीएफ आपको Depth of biology Application में मिल जाएगी। Depth of biology Application आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। तो देखो एंड्रॉइड वालों के लिए तो सिंपल सा है, प्ले स्टोर पे जाएंगे और Depth of biology Application download कर लेंगे। अब अगर एप्पल यूज़र है, आईओएस यूज़र है कोई, तो एप्पल यूज़र क्या करेंगे, App Store पे जाएंगे। App Store पे जाने के बाद वहाँ से आप डाउनलोड करेंगे माई इंस्टीट्यूट Application. क्या डाउनलोड करना है, माई इंस्टीट्यूट Application. उसके बाद वहाँ पर एक कोड रिक्वायर्ड होगा जिसको बोलते हैं ओ आर जी कोड। वहाँ पर आप लिखिए एम यू एल एन ओ और आप अपने मोबाइल नंबर से रजिस्टर कर लीजिए। फिर यहाँ पर सिंपल है, प्ले स्टोर पे जाइए और Depth of biology Application download करके मोबाइल नंबर से रजिस्टर कर लीजिए। एप्पल यूजर App Store पे जाइए, माई इंस्टीट्यूट Application को डाउनलोड कीजिए, ओ आर जी कोड में मुलनो टाइप कीजिए और अपना मोबाइल नंबर से आप रजिस्टर कर सकते हैं। TELEGRAM INSTAGRAM से जुड़ जाना। TELEGRAM INSTAGRAM सभी की लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, प्लेलिस्ट के लिंक पे मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। इन सभी के लेक्चर में बहुत जल्दी आपको लेकर आऊंगा, तो स्टे ट्यून्ड और नोटिफिकेशन ऑन रखिएगा ताकि आपको लेक्चर जल्दी से जल्दी मिल जाए, चाहे मैं उसे कभी भी अपलोड करूं। Subscribe and share for more. Have a nice day, have a good day. जय श्री राम। Thank you.